अब हमारे सामने ऐसे विशय भी जुड़ते जा रहे हैं जिनके बारे में 10-15 साल पहले कोछ सोज भी नहीं सकता था अब जैसे क्रिप्टो करण्से से जुड़ी चुनोती है इस मामले में जादा से जादा integrated approach की जरुरत है मैं समझता हूँ इसके लिए एक global framework बनाया जाना चाहिए जिसमें सभी stakeholders का ध्यान रखना चाहिए artificial intelligence को लेकर भी इसी प्रकार की approach की जरुरत है आज AI को लेकर दुनिया बहुत excitement देख ही रही है लेकिद excitement के बीच कुछ ethical consideration भी है skilling और re-skilling को लेकर algorithm, bias और society पर उसके प्रभाव को लेकर चिंता ही जता ही जा रही है ऐसे विश्यों को भी हम सबने मिलकर के हल करना होगा global business communities और सरकारों को मिलकर के यह सुनिश्चित करना होगा के ethical AI क्यों विस्तार मिले जτά है क्या तूब एक मिलकर करना हूँ यह जप friction